भारत के पाँच अस्पताल जहाँ मुफ़्त में इलाज होता है। नंबर एक, टाटा मेमोरियल सेंटर, मुंबई में स्थित ये अस्पताल भारत का सबसे बड़ा कैंसर अस्पताल है। टाटा मेमोरियल अस्पताल को भारत के बासठ कैंसर उपचार और रिसर्च केंद्रों में से एक कहा जाता है और यह advanced centre for treatment, research and education in cancer से जुड़ा है। वीएस हॉस्पिटल डॉट कॉम के मुताबिक टाटा मेमोरियल अस्पताल कैंसर के इलाज के लिए भारत में सबसे अधिक प्रसिद्ध है। सबसे खास बात तो यह है कि यहाँ पर इलाज मुफ़्त में होता है और यह अस्पताल हर साल तीस हज़ार से अधिक सर्जरी और 400 लेजर सर्जरी करता है। नंबर दो, गुरु हरकृष्ण अस्पताल, Guru Harkrishan institute of medical sciences and research, Delhi के बाला साहेब गुरुद्वारा में स्थित एक अस्पताल है। दिल्ली सिख गुरुद्वारा प्रबंधन समिति डीएसजीएमसी ने 2021 में अस्पताल की स्थापना की। ये अस्पताल मुख्य तौर पर किडनी की समस्या, किडनी ट्रांसप्लांट और डायलिसिस केंद्र के लिए मशहूर है। यहाँ एक बार में 101 मरीजों और प्रतिदिन 500 मरीजों का इलाज बिल्कुल मुफ़्त में करता है। सबसे आश्चर्य वाली बात तो यह है कि इधर कोई बिलिंग काउंटर नहीं है। नंबर तीन, गुरु का लंगर अस्पताल, चंडीगढ़ सेक्टर 18 में स्थित गुरु के लंगर नाम से चलाए जा रहे आँखों का हॉस्पिटल चर्चा में रहता है। उसका कारण यह है कि इधर सारा इलाज मुफ़्त में होता है और खाना पीना भी। श्री गुरु ग्रंथ साहिब सेवा सोसाइटी की ओर से चलाए जा रहे इस हॉस्पिटल में न सिर्फ़ मोतियाबिंद, बल्कि रेटिना के ऑपरेशन मुफ़्त में किए जाने का दावा किया गया है। हॉस्पिटल के मुताबिक उनके यहाँ रोजाना मोतियाबिंद के 25 ऑपरेशन मुफ़्त में किए जा रहे हैं। ये अस्पताल अपनी सुविधा और निस्वार्थ सेवा के लिए भी जाना जाता है। नंबर चार, श्री सत्य साई अस्पताल। यह छत्तीसगढ़ के रायपुर शहर में स्थित श्री सत्य साई अस्पताल प्रसिद्ध अस्पतालों में से एक है। ये अस्पताल मुख्य तौर पर 10 साल से छोटे बच्चों के लिए मुफ़्त में इलाज प्रदान करता है और गरीबों के लिए भी। ये अस्पताल श्री सत्य साई हार्ट हॉस्पिटल के नाम से भी जाना जाता है। भारत का एक प्रसिद्ध अस्पताल है जो अपनी उन्नत हृदय देखभाल और चिकित्सा सेवाओं के लिए जाना जाता है। ये अस्पताल हार्ट संबंधित सारी समस्याओं का इलाज करता है। अस्पताल की यात्रा 2012 से प्रारंभ हुई। न्यू रायपुर, छत्तीसगढ़ में सबसे पहले श्री सत्य साई संजीवनी सेंटर की स्थापना हार्ट केयर के रूप में की गई। नंबर पाँच, श्री साईं बाबा अस्पताल है व्हाइटफील्ड, बैंगलोर में स्थित है। यह 2001 में सत्य साई सेंट्रल ट्रस्ट द्वारा स्थापित एक प्राइवेट शिक्षण अस्पताल है। यह अस्पताल राजीव गांधी स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय से संबद्ध है। यह अस्पताल दिल और दिमागी संबंधित बीमारी के लिए जाना जाता है। यहाँ के डॉक्टर काफ़ी विद्वान और अच्छे स्वभाव के हैं। इस अस्पताल का लक्ष्य चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में उच्च शैक्षणिक और शिक्षण मानकों को प्राप्त करना है। यह सभी रोगियों को मुफ़्त और स्वास्थ्य देखभाल भी प्रदान करता है। यहाँ के लोगों का कहना है कि उपचार के इस मंदिर में प्रेम ही एकमात्र मुद्रा है।